Hello everyone, welcome back to my channel Deep stitching and fashion में आपका स्वागत है। आज हम ब्यूटीफुल से latkan बनाने वाले हैं। तो जो है मैं दो कलर में बनाने वाली हूँ। तो ये मैंने डिज़ाइन वाला फैब्रिक लिया और एक जो है नेट लिया है मैंने येलो कलर का, इसी से हम बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने देखिए इस तरीके से नेट के जो स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। तीन कट करने हैं हमें, सेकंड वाला जो है हमें फैब्रिक का कट करना और दो हमें नेट के कट करने हैं। तो इस तरीके से तीनों मैंने स्क्वायर शेप में कट किए हैं। इनकी लंबाई और चौड़ाई एकदम बराबर रहनी है चाहिए। देखिए इसकी चौड़ाई जो है फाइव है तो इसकी लेंथ भी हमें जो है फाइव ही लेनी है। इसी तरीके से इसकी भी लंबाई और चौड़ाई हमें बराबर ही लेनी है और इसकी भी स्क्वायर शेप में मतलब बराबर होनी चाहिए। और तीनों साइज़ में एक सबसे बड़ा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, हम इस तरीके से भी इसे फोल्ड करके देख सकते हैं और कट करते वक्त कि हमारा जो है बराबर है या नहीं है। तो मैंने इन्हें चेक कर लिया, एकदम बराबर है हमारे। इसके बाद हमें तीनों की साइज जो है देखिए मैं आपको इसमें समझा देती हूँ। ये छोटा, फिर इससे बड़ा, फिर इससे बड़ा, इस तरीके से जो हमारी latkan बन के ये तैयार होगी। एक मैंने पहले से ही बना ली है, उसी में मैंने आपको भी दिखाया था। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले बड़ा वाला जो स्क्वायर शेप कट किया नेट का वह रख लेना, फिर उसके ऊपर छोटा, फिर उसके ऊपर उससे छोटा। तीनों अलग कलर में होंगे, कंट्रास्ट कलर में, तो ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। साड़ी के कलर कॉम्बिनेशन से, ब्लाउज़ के कलर से हम ले सकते हैं। उसके बाद हमें इसे डोरी में अटैच करना है। तो डोरी में अटैच करते वक्त हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है, इसे इस तरीके से हमें नहीं रखना है। देखिए जो ये वाला पॉइंट है हमारा, इधर हमारा ओपन पार्ट रहना चाहिए। जिधर हमने तीनों के कोने मिलाए हैं उधर जो है हमारी डोरी खुली हुई रहनी चाहिए। एक तरफ तो ब्लाउज़ में अटैच होगी हमारी, तो एक तरफ जो है इधर से देखिए पलट के हमें देख लेना है कि नीचे थोड़ी सी जो है पलटने के बाद लटकती रहेगी या नहीं। इस तरीके से हमें इतनी एक्स्ट्रा लेना है। यहाँ पे रखने के बाद हम पलट के इसे चेक कर सकते हैं, बराबर कम या ज़्यादा हो तो एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद हमें इसे यहाँ पे रख लेना है एकदम सेंटर में और इन तीनों को इस तरीके से फोल्ड करना है। फोल्ड करते वक्त हमें ध्यान रखना है कि तीनों की लेयर जो है दो दो लेयर आएगी तो बराबर होनी चाहिए, एक के ऊपर एक। उसके बाद हमें यहाँ से यहाँ तक इसमें सिंपली सिलाई लगा लेना है। पिनअप करने के बाद भी हम सिलाई लगा सकते हैं ताकि हमारे जो इधर उधर खिसके ना। तो मैंने यहाँ पे जो है सिलाई लगा ली। अब मैं इसे आपको सीधा करके दिखा देती हूँ। देखिए बहुत ही आसान है इस latkan को बनाना और बहुत ही अच्छी लगती है बनने के बाद। देखिए इस तरीके से हमें इसे जो है सीधा कर लेना है। यहाँ से देखिए बहुत ही प्यारी लगेगी ये बनने के बाद। देखिए सीधा करने के बाद तीनों इसी तरीके से आएंगे, एक सबसे बड़ा पार्ट आएगा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा। तो हम ये अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और यहाँ से देखिए इस फैब्रिक के धागे निकल रहे हैं, नेट के तो नहीं निकलेंगे, मैं कट कर दूँगी। आप माचिस से इसे हल्का हल्का जो है जला के सेट भी कर सकते हैं। तो अब हमें इसका नीचे वाला पार्ट कंप्लीट करना है, तो उसके लिए हमें राउंड शेप में कट करना होगा। तो मैंने नेट को जो है ये नेट वाला राउंड शेप कट करके रखा है, इससे छोटा हमें जो ये फैब्रिक का कटिंग करना है। एक बड़ा लेना है और एक साइज़ में छोटा लेना है। तो इसे भी मैं इस तरीके से फोल्ड करके कट कर लूँगी, या आप किसी ढक्कन से, बॉटल के ढक्कन वगैरह से भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं इसमें जो है round shape four layer fold करने के बाद मैंने इसे कट किया। एक बार इसे मैं इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी, क्योंकि छोटा बड़ा रह हो जाता है कटिंग में, तो इसे बराबर कर लूँगी मैं यहाँ से। कटिंग करने के बाद इसे हम एक बार चेक कर लेंगे कि इसका साइज़ जो है क्या है, छोटा बड़ा उस तरीके से। तो देखिए मैं यहाँ पे रख के चेक कर रही हूँ तो मेरा ये बड़ा साइज़ आ रहा है, तो मैं इसे थोड़ा सा और छोटा कर लूँगी। तो देखिए इस तरीके से हमने इसे छोटा वाला राउंड शेप कट कर लिया। अब इस राउंड शेप जो हमने कट किया इसे इस तरीके से सेंटर में से हम फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद हमें जो नेट वाला हमने कट किया उसके ऊपर जो है हम फैब्रिक वाला रख लेंगे इस तरीके से, मतलब बड़े साइज़ के ऊपर छोटा साइज़ हमें रख लेना और फिर इसे हमें डोरी में अटैच करना। तो उसके लिए हमें इसे इस तरीके से सेट करना, पलटने के बाद ये सीधा हो जाएगा। देखिए मैंने इसे जो डोरी का ओपन पार्ट उसके नीचे की तरफ है, राउंड शेप की तरफ नहीं है। अब हमें इसे इस तरीके से यहाँ से जो है फोल्ड कर देना है। यहाँ से हम इसे फोल्ड कर देंगे एकदम बराबर, और एक साइड तो ये फोल्ड रहेगा, डोरी की तरफ जो है फोल्ड रहेगा, और एक साइड इसकी ओपन रहेगी इस साइड तो फोल्ड है, इस साइड ओपन है, तो यहाँ से यहाँ तक हमें इसमें जो है सिलाई लगा देनी है। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसमें सिलाई लगा ली है। अब हमें इसे इस तरीके से पलट लेना है, सीधा कर लेना है। तो इस, इस टाइप से हमारी जो छोटी सी फैब्रिक की जो टेशल बन के तैयार हो जाएगी दो कलर में, जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। तो इस तरीके से हमने हमारी ब्यूटीफुल सी latkan बना के तैयार कर ली है। तो देखिए ये जो latkan बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी ब्लाउज़ में। इसी तरह की दो चार और latkan इसके साथ बनाने के बाद हम लहंगे में भी लगा सकते हैं, तो भी बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ भी मैं स्टिचिंग के पिक्स डालती रहती हूँ। और आप मुझे वहाँ अगर आपको कोई डिज़ाइन बनवाना है तो फ़ोटो भी भेज सकते हो, मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाऊँगी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।